तो मनमोहन सिंह गलत थे क्या जब उन्होंने कहा था कि MSP से महँगाई बढ़ेगी?
महँगाई है और
आप बता दीजिए, अगर गलत थे तो कोई बात नहीं, मुझे नहीं पता क्या मनमोहन सिंह से ज्यादा अर्थशास्त्र जानती हैं अलका जी।
कि मनमोहन सिंह अगर MSP होगा तो महँगाई होगी, MSP नहीं, लेकिन महँगाई है, महँगाई है, इसलिए अगर वो तर्क दिया था तो वो तर्क आज की सरकार की नीति
अलका जी, आप, आप पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से ज्यादा अर्थशास्त्र आप नहीं जानती हैं। वो कह रहे हैं, उनकी बात पर भरोसा कीजिए, उनको मत काटिए कम से कम लाइव टेलीविजन डिबेट में।
क्या
वो कह रहे हैं कि MSP से महँगाई बढ़ेगी, MSP से महँगाई बढ़ेगी, ये उन्होंने कहा है।
किसको ना काटूं?
गूगल करिए, अभी मिल जाएगा आपको। तो अब मनमोहन सिंह से ज्यादा आप नहीं जानती है ना, ना मैं जानता हूं, मैं तो उनको पढ़कर आ रहा था।
क्यों? आज देखिए
डॉक्टर स्वामीनाथ, स्वामीनाथन सब गलत हैं।
अमन जी, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी आते हैं कि गवर्नर, अर्थशास्त्री, प्रधानमंत्री रहे, उनकी जवाब का बात का जवाब अलका लांबा छोटी सी नहीं हो सकता, वही जवाब दे सकता है।
चलिए ठीक, नहीं ना, फिर उनकी, फिर जब वो गलत नहीं हो सकता ना, ठीक है।
महँगाई से जोड़ा जाए, महँगाई क्यों है?
अब सुधांशु जी आप बोल लीजिए, फिर शिव कुमार जी और कृष्ण जी, कृष्णवीर चौधरी मैं आपके पास आऊंगा।
आज नहीं, आज महँगाई क्यों है?
ठीक
क्योंकि सरकार की नीतियां ही ऐसी हैं।
देखिए
ठीक है, ठीक है। अब अब सुधांशु जी आप बोलिए, उसके बाद शिव कुमार जी और कृष्णवीर चौधरी आऊंगा।
अलका जी ने अलका जी ने अलका जी ने हमारे प्रश्न का उत्तर देना उचित नहीं समझा, कोई बात नहीं है। ये 2011 की जिस कमेटी की बात कर रही हैं उसमें मोदी जी का क्या वक्तव्य था वो मेरी
प्रधानमंत्री जी का की रिपोर्ट पढ़िए घर जाकर,
ठीक है, बोलने
जानकारी में नहीं है, परंतु
उन्होंने भी
दीजिए अलका जी, बोलने देते हैं,
यदि मैं आपकी बात यथावत सत्य मान लूं, अपने अपने टर्न पे बोलिए, आपकी बात मैं अक्षरशः सत्य मान लेता हूं कि यदि 2011 में बकौल आपके मोदी जी ने ये ये चीजें रिकमेंड की थी तो काहे तीन साल तक आपने रिकमेंडेशन नहीं मानी और आज आके यहां भाषण, इसे कहते हैं खुद मियां
सुनते हैं एक दूसरे को सुनेंगे अलका जी।
हमने ना आपको कौन रोक रहा है?
फजीहत और दूसरों को नसीहत। तो आज यहां माफी मंगवाइए राहुल गांधी से कि हमने साहब तीन साल तक वो रिकमेंडेशन नहीं मांगी, हम बहुत बड़े गलत थे, आज इसलिए अब वही रिकमेंडेशन लागू की जाए।
आप पे दबाव आए हुए हैं, एक पूंजीपति मित्रों का दबाव है,
नंबर दो, आपने कहा भाड़ में जाए दूसरे देश, अभी किसान आंदोलन का प्रदर्शन विदेश में होगा तो आप समर्थन करते हैं, कहना चाहिए था भाड़ में जाए दूसरे देश, MSP के लिए दूसरे देशों में प्रदर्शन क्यों, MSP के लिए दूसरे देशों में प्रदर्शन क्यों?
वो तो जानता है। इन कृषि कानूनों से किनका लाभ होना था जानता है। किसान का लाभ तो नहीं हो रहा था, किसान तो सड़कों पे था, सात सौ शहीद हो गए, कानून वापस लेना पड़ा आपको।
अब देखिए आप फिर डिस्टर्ब कर रही हैं,
अब पूंजीपति मित्रों को खुश
अलका जी,
मैं आप बोल रही थी मैंने कोई डिस्टर्बेंस नहीं किया,
करने के लिए MSP नहीं लाएंगे, नहीं चलेगा।
अलका जी,
यहाँ पर भी
आप बोल लीजिए तो मैं बोलता हूं,
अलका जी, जब आप बोल रही थी वो ढाई मिनट चुप रहे हैं।
किसान ही झुकाएगा और MSP आएगी, पूंजीपति मित्रों की नहीं चलेगी।
अलका जी आप बोल लीजिए, पहले आप बोल लीजिए, जब आपका कंप्लीट हो जाए बता दीजिएगा, आप बोल लीजिए, बोलने दीजिए, फिर सुधांशु जी मैं आपको पूरा टाइम दूंगा।
ये लिख कर रख लीजिएगा, ये लिख कर भूमि अधिग्रहण कानून सरकार को झुकाया,
बोल लीजिए, आप बोल लीजिए,
में झुकाया, अब भी झुके।
आप बोल लीजिए अलका जी, आप बोल लीजिए जो बोलना है।
ठीक है, हो गया, एक बार कंप्लीट कर लीजिए और बोल लीजिए अलका जी, बीच में अच्छा नहीं लगता है बोलना अलका, आप बोल लीजिए, हो गया, ठीक है, हो गया,
ये मैं सबक लेने दीजिए, इन्हें कहिए सबक लीजिए अपनी गलतियों से। देश को भुगतना पड़ रहा है इनकी गलतियों का खामियाजा, देश को भुगतना पड़ रहा है।
ठीक है, ठीक ठीक ठीक
सबक लीजिए। हम लाए थे, हमने क्यों नहीं किया तीन साल? अरे आठ साल से आप बैठे हैं, घोषणा पत्र आपका, कमेटी आपकी, लागू आपको करना है।
ठीक ठीक
नेहरू जी ने नहीं किया, इंदिरा जी ने नहीं। दर्शक मूर्ख नहीं है, आपकी कलम सौंपी है आठ साल से, आपको करना है और आपने वायदा किया था और अब आप कांग्रेस के पीछे जाकर छुप नहीं सकते। मैं ये कह रही हूँ, दर्शक समझदार।
ठीक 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 ठीक, कंप्लीट हो गया। अब आप बोलिए त्रिवेदी जी, अभी उनका ऑडियो बंद रहेगा, ठीक है ना।
हाँ अब अब मैं बोल लूं, ठीक है, अब मैं बोलता हूं।
अब आप, आप भी बीच में मत बोलिएगा, वो भी बीच में नहीं बोलेंगे। त्रिवेदी जी
वाकई अलका जी आपने सही कहा, दर्शक नासमझ नहीं है। चलिए तब नहीं किया मैंने, तो आपकी आज की पंजाब की सरकार और आज की महाराष्ट्र की सरकार का कानून बताया जो राज्य का कानून है। केंद्र के तो हमने विड्रॉ कर लिए, आपने विड्रॉ नहीं किए और यहां आकर झंडा बरदारी हो रही है। और मैंने केरल में सत्ताधारी लेफ्ट और विपक्ष का कांग्रेस दोनों आकर यहां दिल्ली में तथाकथित काले कानून के लिए झंडा और वहां पर तथाकथित काला कानून लागू है। इसलिए भूल जाइए नेहरू जी, इंदिरा जी और वो सब छोड़िए, मनमोहन सिंह जी ने नहीं किया, वो आपकी बात से साफ हो गया, वो हम आपकी मजबूरी समझते हैं, पर आज की भी मजबूरी।
दोहराने से कुछ नहीं होगा। सड़कों पर
दूसरी बात मैं रिपीट कर दूं, आपने कहा भाड़ में जाए दूसरे देश, तो क्यों प्रदर्शन हो रहा था MSP को लेकर बाहर और आप लोग समर्थन कर रहे थे उसका? आपको कहना चाहिए था भाड़ में जाए दूसरे देश, तब आपने ऐसा क्यों नहीं किया? अब मैं तीसरी बात कहना चाहता हूं, यहां पर जब हम बात कह रहे हैं, हम MSP के विरोध में नहीं है, सरकार MSP दे रही है, दुगना दिया है, MSP पे लिखित गारंटी देने को तैयार है और MSP के ऊपर कमेटी भी बना दी है।
हमें क्या बताइए, अपना काम करिए।
मगर हम आपसे पूछना चाहते हैं कि MSP कितनी फसलों पे मिलेगा, अगर सारे पे मिलेगा या नहीं?
कमेटी के
और जो आपको आपको ये पता है, मैंने पूछा था, शायद आपको नहीं पता है, तो अब मैं बता देता हूं कि एक देश ऐसा था जिसने MSP लागू की थी कि अगर MSP पे मार्केट नहीं खरीदेगी तो हम खरीदेंगे।
की बात, भारत की बात।
और वो देश जानते हैं कौन था? वो देश था दुनिया का सबसे धनवान देश अमेरिका। और कब?
सर,
1980 के दशक के मध्य में, जब
ठीक
अमेरिका भारत में क्या तुलना?
उसकी इकोनॉमी पीक पे थी और जहां केवल
जी,
भारत,
तीन प्रतिशत फार्मर थे।
अच्छा,
हम भारत के नागरिक
अमेरिका में भट्टा बैठ गया और उसके बाद उसने वो वापस लिया।
मुझे मुझे शिव जी
चीजें दोहराने से भारत।
शिव कुमार जी आप बोलिए, मुझे ब्रेक पर जाना, उससे पहले शिव कुमार जी आप बोलिए, जो सुधांशु त्रिवेदी ने बोला बाजार का भाव सरकार कैसे तय करे, व्यापारी कोई निजी व्यापारी कितने का खरीदे सरकार कैसे बताए, और वो ना खरीदे तो?
चेक कर लीजिएगा जाके नेट।
शिव कुमार जी,
हाँ जी,
जो सुधांशु त्रिवेदी ने कहा कि बाजार का भाव सरकार कैसे तय करे।
देखिए, कानून कानून जब कमेटी
जी।
व्यापारी नहीं खरीदेगा तो MSP पर सरकार तो खरीदेगी। व्यापारी बहुत कम हिस्सा खरीदता है। जब कानून बन जाएगा तो व्यापारी की बाध्यता होगी कि व्यापारी न्यूनतम समर्थन मूल्य, भाई ये न्यूनतम का मतलब जानते हैं आप, न्यूनतम कि किसान की सांसें चलती रहें। हम सी टू फिफ्टी की बात नहीं कर रहे हैं अभी, वो लड़ाई हमारी पेंडिंग है अभी। न्यूनतम मतलब कम से कम, हम लगातार लागत बढ़ा रहे हैं, डीजल बढ़ा दिया, पेट्रोल बढ़ा दिया, लोहा बढ़ा दिया, तमाम चीजें बढ़ा दी, खेती पे जीएसटी लगा दिया, और न्यूनतम समर्थन मूल्य का कानून भी ना बने और व्यापारी के डर के कारण आप कानून ना बनाएं, ये ठीक नहीं है। व्यापारी बाध्य होगा लेने को, नहीं लेगा तो सरकार लेगी, और नहीं तो अंतर की राशि सरकार दे। एक नियम ये भी बन सकता है।